फर्स्ट नंबर प्रश्न है कि अनुगमन वेग से आप क्या समझते हैं? तो बिल्कुल ही आसानी से इसे लिखा गया है ताकि आपको एक से दो बार भी इसे पढ़ते हैं तो आपको याद हो जाएगा कि विद्युत क्षेत्र में इलेक्ट्रॉनों के औसत एकदिशीय वेग को ही अनुगमन वेग कहते हैं, जिसे वी डी से सूचित करते हैं। अगर आप इतना लिखते हैं तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा। और इसका गणितीय मान होता है वी डी बराबर होता है म्यू इंटू ई। और गणितीय मान इतना लिखकर अगर ये दर्शा देते हैं कि वी डी अनुगमन वेग है, म्यू ई इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता है, ई विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, तो भी आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा। अगर इतना लिखते हैं, अगर परिभाषा नहीं लिखते हैं तो भी आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा। अगर परिभाषा अगर लिखते हैं तो भी आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है, इससे बाहर नहीं आने वाला है, तो आप लोग ज़रूर इसे याद जरूर कर लीजिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इसे ज़रूर याद कर लेंगे, हमें सौ परसेंट विश्वास है कि आप लोग याद कर लीजिएगा कि गतिशीलता क्या है, what is mobility. तो विद्युत क्षेत्र में एकांक विद्युत क्षेत्र के लिए इलेक्ट्रॉनों के औसत एकदिशीय वेग को ही गतिशीलता कहते हैं। और इसका एस आई मात्रक जो होता है मीटर स्क्वायर प्रति वोल्ट सेकेंड होता है। और इसका बीमीय सूत्र होता है M minus one L zero T square A होता है बी, इसका बीमीय सूत्र। ये जरूर याद रखिएगा बीमीय सूत्र और इसका मात्रक। और म्यू ई बराबर होता है वी डी अपॉन ई, जहाँ म्यू ई अनुगमन वेग, सॉरी वी डी अनुगमन वेग, म्यू ई इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता और ई विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है। ये इतना भी लिखते हैं तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा। परिभाषा तो है ही आपके पास। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अधिक से अधिक दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि सेंटअप एग्जाम में अब बहुत ही कम समय बचा हुआ है। आप भी जानते हैं कि 19 अक्टूबर से ही सेंटअप एग्जाम होने वाला है class twelfth के लिए। और प्रश्न है कि धारा घनत्व क्या है, करेंट डेंसिटी क्या है। तो एकांक अनुप्रस्थ काटीय क्षेत्रफल से होकर बहने वाले धारा को ही धारा घनत्व कहते हैं, जिसे जे से सूचित करते हैं। और जे बराबर जो होता है आई अपॉन ए होता है। इसका मात्रक जो होता है एम्पियर मीटर क्यूब हो जाएगा, घनत्व है तो मीटर क्यूब हो जाएगा। और ये जो धारा घनत्व है ये सदिश राशि होता है, याद रखिएगा। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे एम्पियर मीटर स्क्वायर ही होगा क्योंकि यहाँ पे क्षेत्रफल दिया है, क्षेत्रफल ए, तो क्षेत्रफल को स्क्वायर से सूचित करते हैं और आयतन को क्यू से सूचित करते हैं, याद रखिएगा। तो ये सही है, एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर इसका मात्रक होता है धारा घनत्व का, याद रखेगा। थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, हम बुझे कि आयतन है।
तो एकांक अनुप्रस्थ काटीय क्षेत्रफल से होकर गुजरने वाले धारा को ही धारा घनत्व कहते हैं, जिसे जे से सूचित करते हैं और जे बराबर होता है आई अपॉन ए। इसका मात्रक एम्पियर मीटर स्क्वायर होता है, यह सदिश राशि होता है, याद रखेगा। और यहाँ पे प्रश्न है, ये कभी-कभी पूछ, पूछा जाता है, लेकिन इसका मात्रक और जरूर पूछता है कि विद्युत शक्ति क्या है। तो विद्युत क्षेत्र के लिए कार्य करने की क्षमता को ही विद्युत शक्ति कहते हैं। ये तो सभी को मालूम होगा, क्लास टेंथ में, क्लास एट में और क्लास सेवेंथ में हम लोग पढ़ चुके थे कि विद्युत शक्ति क्या है, कि कार्य करने की क्षमता को ही विद्युत शक्ति कहते हैं। और इसका मात्रक जो होता है पी बराबर होता है डब्ल्यू अपॉन टी, इसका जो मात्रक होता है जूल प्रति सेकेंड होता है, याद रखिएगा। जूल प्रति सेकेंड जिसे वाट कहते हैं, वास्तव में शक्ति का मात्रक ये होता है। और ये वाट, वाट भी हम लोग बहुत जगह देखते हैं, याद रखिएगा, वाट शक्ति का मात्रक होता है। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या है। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या है। ये दोनों के लिए है, सेंटअप और बोर्ड दोनों के लिए ये महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा, क्योंकि सेंटअप परीक्षा से लगभग 40% प्रश्न क्लियर हो जाते हैं बोर्ड के लिए। और जो, जो Bihar board के द्वारा जो मॉडल सेट जारी किया जाता है उससे 60% क्लियर हो जाते हैं बोर्ड के लिए, याद रखिएगा। तो 60 प्लस 40 और, और भी देखेंगे तो क्वेश्चन बैंक से कितने क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो अगर इसे आप अगर तैयारी करते हैं बोर्ड के लिए, क्वेश्चन बैंक के सेंटअप परीक्षा और प्रीवियस ईयर के 4 साल के प्रीवियस ईयर और मॉडल पेपर को सॉल्व करते हैं तो 100% उसी से ही क्वेश्चन रहते हैं, याद रखिएगा। तो एक भी प्रश्नोत्तर अब छूटने वाले नहीं हैं, तो आप बस शिद्दत से इस क्लास को लेते रहिए। तो इसका आंसर जान लेते हैं कि किसी एक आवेश का परिमाण और दोनों आवेशों के बीच दूरी के गुणनफल को ही विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं और इसे वेक्टर पी से सूचित करते हैं। और वेक्टर पी बराबर होता है क्यू इंटू ट्वेल्व और इसका मात्रक जो होता है कूलम मीटर होता है। और इसका विमीय सूत्र याद रखेगा ए टी एल होता है, याद रखेगा। काफ़ी महत्वपूर्ण इसका मात्रक है। पूछा जाता है कि विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या है और इसका मात्रक लिखें, तो इतना लिख देते हैं तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि लाइक करते हैं तो बुझाता है कि आप हमारे साथ जुड़े हैं, वरना नहीं लाइक कीजिएगा तो ही बुझाएगा कि आप हमारे साथ हैं। ये चैनल सिर्फ आपके लिए ही बना है, आप जैसा चाहेंगे वैसा ही इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड किया जाएगा।
कि संधारित्र की धारिता से आप क्या समझते हैं, ये भी महत्वपूर्ण सवाल है। किसी चालक को दिए गए आवेश और विभव के अनुपात को ही संधारित्र के धारिता कहते हैं और इसका मात्रा को जो होता है कूलम प्रति वोल्ट या फैराड होता है और इसका बीमीय सूत्र होता है M minus one L minus two T के पावर फोर ए स्क्वायर होता है। इसका बीमीय सूत्र याद रखिएगा, इसका मात्रक जरूर याद रखिएगा, धारिता का मात्रक फैराड होता है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है कि परावैद्युत पदार्थ किसे कहते हैं? तो वैसे पदार्थ जिससे होकर विद्युत धारा का प्रवाह नहीं हो सकता है तो ऐसे पदार्थ को परावैद्युत पदार्थ कहते हैं। इससे विद्युत का प्रवाह नहीं होता है लेकिन इसके ऊपर विद्युत का प्रभाव पड़ता है। तो वैसे पदार्थ जिससे होकर विद्युत धारा प्रवाह नहीं हो सकता है तो ऐसे पदार्थ को परावैद्युत पदार्थ कहते हैं। और इससे विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है बट इसके ऊपर विद्युत का प्रभाव पड़ता है, यानी कि होता है। और यहाँ पे प्रश्न है कि विद्युत धारा क्या है, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है। इसका मात्रक हंड्रेड परसेंट पूछता है, इसका मात्रक बार बार। तो विद्युत क्षेत्र में आवेशों के प्रवाह की दर को ही विद्युत धारा कहते हैं। इसका मात्रक आई से सूचित करते हैं, इसका मात्रक सॉरी इसका मात्रक एम्पियर होता है और इसे आई से सूचित या ए से सूचित करते हैं। और यह विद्युत धारा जो होता है यह अदिश राशि होता है, याद रखिएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि एम्पियर की परिपथीय नियम क्या है। काफ़ी महत्वपूर्ण है कि एम्पियर की परिपथीय नियम क्या है, ये ऑब्जेक्टिव में पूछता है, याद रखिएगा ऑब्जेक्टिव के लिए। और ये सब्जेक्टिव में पूछा पूछा जाता है। किसी बंद पृष्ठ की चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का रेखा समाकलन, रेखा समाकलन बंद पृष्ठीय चुंबकीय क्षेत्र बी का रेखा समाकलन बहने वाली धारा के म्यू नट गुनी होती है, यानी कि बहने वाली धारा आई और म्यू नट गुनी के बराबर होती है। तो किसी बंद पृष्ठ की चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का रेखा समाकलन बहने वाली धारा के म्यू नट गुनी होती है। आप इससे भी परिभाषा निकाल सकते थे, इससे गणितीय मान से भी। नेक्स्ट प्रश्न है, ये तो काफ़ी महत्वपूर्ण है कि आप जानते होंगे कि ये सवाल कितना महत्वपूर्ण है, शंट या पार्श्ववाही क्या है और इसका उपयोग क्या है। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि शंट कम प्रतिरोध वाला तांबे का एक मोटा तार होता है जिसे परिपथ में समांतर क्रम में जोड़ा जाता है और इसका उपयोग क्या होता है, कुंडलियों को जलने से बचाने में ये ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। और एमीटर की पर, परास को बढ़ाने में शंट का प्रयोग किया जाता है। शंट का दूसरा नाम पार्श्ववाही होता है, याद रखेगा।
तो आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। सेशन अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि ये चैनल सिर्फ आपके लिए ही बना है। आप हमारे दोस्त के समान हैं। अगर आप अपने दोस्त के लिए कुछ भी कर सकते हैं तो आप भी हमारे लिए कुछ भी कर सकते हैं। तो ज़रूर इस वीडियो को अधिक से अधिक ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप जैसा चाहेंगे वैसा ही आपको इस चैनल के माध्यम से मिलेगा। एमीटर क्या है? तो एमीटर एक प्रकार का ऐसा यंत्र है जिसकी सहायता से विद्युत धारा की प्रबलता ज्ञात की जाती है। इसे परिपथ में समांतर सॉरी श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, याद रखेगा। इसे परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। ऑब्जेक्टिव पूछता है कि विद्युत धारा की प्रबलता ज्ञात करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो एमीटर को। और एमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, यह भी याद रखेगा। तो एमीटर एक प्रकार का ऐसा यंत्र है जिसकी सहायता से विद्युत धारा की प्रबलता ज्ञात की जाती है और इससे परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है। और यहाँ पे है कि वोल्ट मीटर क्या है, को तो वोल्ट मीटर एक प्रकार की ऐसी युक्ति है जिसकी सहायता से किन्हीं दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर ज्ञात किया जाता है। दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर ज्ञात करने के लिए वोल्ट मीटर का प्रयोग किया जाता है और इसे परिपथ में समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, याद रखिएगा। तो वोल्ट मीटर एक प्रकार की ऐसी युक्ति है जिसकी सहायता से किन्हीं दो बिंदुओं के बीच की विभवांतर ज्ञात किया जाता है, वोल्ट मीटर कहलाता है और इसे परिपथ में समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर ये सेशन आपको थोड़ा सा भी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल से नए जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिएगा अधिक से अधिक। और लास्ट में ये कहना चाहते हैं कि हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए। तो thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।